और वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आजमगढ़ राज्य विश्वविद्यालय का नाम महाराजा सुहेलदेव के नाम पर करने की घोषणा की। और इस मौके पर CM योगी ने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में केंद्र और राज्यों में बीजेपी की सरकारों ने जो कहा वो किया के सिद्धांत पर काम किया है। और वहीं आजमगढ़ ने भले दो पूर्व मुख्यमंत्री दिए हों, लेकिन आजमगढ़ के सामने पहचान का संकट खड़ा रहता था। और वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पहले आजमगढ़ में एक होटल नहीं मिलता था और लोगों को धर्मशाला में रुकना पड़ता था, लेकिन आज पूर्वांचल एक्सप्रेस वे वो आजमगढ़ से जुड़कर गुजर रहा है और वहीं आजमगढ़ में एयरपोर्ट भी बन रहा है। और ये विकास आजमगढ़ को आर्य नगर बनाने का काम करेगा। और CM योगी ने यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पर भी निशाना साधते हुए कहा कि इन्होंने अपने परिवार और खानदान के अलावा किसी के लिए कुछ भी नहीं किया। और पहले नौकरी निकलती थी तो महाभारत के सभी रिश्ते निकल पड़ते थे और कोरोना काल में अखिलेश यादव आजमगढ़ का हालचाल लेने नहीं आए। और उन्होंने आगे कहा कि चुनाव आता है तो कभी-कभी ये आएंगे और फिर चले जाएंगे। और साल 2007 में इसी आजमगढ़ में मुझ पर हमला किया गया था और वहीं एबीवीपी के कार्यकर्ता की हत्या यहां इसलिए की गई क्योंकि वो वंदे मातरम गाने के लिए कह रहे थे। और क्या आज किसी की हिम्मत है कि वो वंदे मातरम ना गाने दे? और गुंडई करने वालों को पता है कि दुर्योधन और दुशासन का क्या हश्र हुआ है। और उन्होंने कहा कि होली से लेकर दीपावली तक मोदी जी ने मुफ्त राशन दिया और अब हम दिवाली से होली तक लोगों को फ्री राशन मुहैया कराएंगे। और आजमगढ़ के विश्वविद्यालय बनने से ढाई लाख के करीब छात्रों को इससे फायदा होगा और हम स्मार्ट नौजवान बनाने के लिए उन्हें मोबाइल और स्मार्टफोन देने जा रहे हैं। और वहीं गोरखपुर में समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि ये चुनाव लोकतंत्र को बचाने का है और बीजेपी का निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि जो लोग इतने दिनों से किसानों की आवाज को नहीं सुन सके, आने वाले समय में भी कोई भी आंदोलन करेगा तो वो उसे कुचलने का काम करेंगे। और उन्होंने कहा कि ये जन समर्थन देखकर लग रहा है कि किसी को बुखार चढ़ा होगा और उतर भी गया होगा। और वहीं अखिलेश यादव ने आगे कहा कि जन सैलाब देखकर लग रहा है कि जनता बदलाव चाहती है और जनता पर भरोसा है और यकीन है कि यही से बीजेपी का सफाया हो जाएगा। और बीजेपी ने किसानों की आय दुगनी करने का वादा किया था और कहां हुई दुगनी आय, और वहीं आमदनी और मुनाफा घट गया है। आय बढ़ाने की बजाय महंगाई भी बढ़ा दी गई और अन्नदाता का अपमान सबसे ज्यादा बीजेपी ने किया है। और किसान भाइयों और साथियों का धन्यवाद देना चाहूंगा और इतना जन समर्थन मिला है। और वहीं आपको बता दें कि बीजेपी की सरकार जाने वाली है और बीजेपी के लोग कहते थे कि हवाई चप्पल पहनने वाले हवाई जहाज पर नहीं चला और वहीं डीजल पेट्रोल इतना महंगा कर दिया गया कि मोटरसाइकिल नहीं चला पा रहे। और वहीं सपा अध्यक्ष ने कहा कि हमारी सरकार बनेगी तो मां बहनों का भी सम्मान होगा और बाबा जी के क्षेत्र में बदलाव भी होगा और बदलाव और खुशहाली नौजवानी की नौकरी के लिए सपा की मदद करिए। और उन्होंने कहा कि कोरोना काल में मजदूर कहां-कहां से पैदल लौटे, अस्पताल, दवा, बिस्तर, ऑक्सीजन और अन्य सुविधा नहीं दे पाई और लोगों की जान चली गई और किसी युवा को नौकरी और रोजगार नहीं मिला। वहीं डॉलर के सामने रुपए की कोई कीमत नहीं बची। गरीबों की जेब काट कर उद्योगपतियों की जेब भर दी गई और इनका सफाया होना निश्चित है।